आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग को बताने वालों कि कैसे आप अपने वाइफाइ नेटवर्क को हाइट कर सकते हैं और जिसे आप चाहें वाइफाइ अलाओ कर सकते हैं जिसे आप चाहें ब्लॉग कर सकते हैं तो आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है and I hope आप लोगों को यह टॉपिक पसंद आएगा तो अगर यह वीडियो पसंद आए तो दुस्तों के साथ शेयर करके वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा तो चले स्टार्ट करते हैं and let's के स्टारे सबसे बैले दूस्तों आप लोगोने वरावोजर में जाना है and इसके लिए अपलने फरी मॉबायल के यूज़ सकते हैं यहां पर आप लोग ने जैसी login करे लिया, login करने के बाद आप लोगों ने यहां पर एकसेटफ पेज आ जा जाए गए, यहां पर आप लोगों ने कोई भी whatever आपके पस कोई भी device है, कोई भी होगा, वाइरलेस का option आपके पास लाजमी हो गा, So wireless के option पे जाने के बाद आपके पस यहां पे बहुत ही important चीज़े जो आप लोग के लिए वो सबसे पहले है आपके वाइफाई के SSID नेम मतलब आपके वाइफाई का जो नाम होता है वो आपके वाइफाई का SSID नेम भी होता है So उसको आप लोगों ने बहुत ही केरफुली चेंज करना है बिकास अगर आप उसको गलत तरीके से चेंज करते हो तो बात में आपको खुद परिशानी हो सकती है तो आप लोगों ने कोई ऐसा नाम रखना है जो कि आपको spelling wise याद रहे For example, मैं यहाँ पर रखता हूँ ABC And just because कि वो बहुत ही simple पर जाएगा And मुझे easily याद भी रहेगा But अगर आप लोगों ने गलत तरीके से इसका नाम रख लिया And secondly, make sure कि आप ऐसा password रखे जो कि किसी और के पास Sorry, आप ऐसा नाम SSID नेम ऐसा रखे कि आपके round about जितने भी वाइफाई आपके पास आ रहे हूँ आपको शो हो रहे हूँ उन मेंसे कोई भी नाम सेम ना हूँ आपके मतलब आप उन मेंसे किसी का भी नाम copy ना करें विकिस अगर आप दो वाइफाई के नाम सेम हुए तो आपके अपने वाइफाई का नाम भी जो गायब हो जाएगा तो आपको उस तरह से परिशानी face हो सकती है आप लोगों ने same name नहीं रखना आप लोगों ने different name रखना है लाजमी इसके बाद आप लोगों ने Wi-Fi के SSID का name change करने के बाद आप लोगों के पास यहां पर नॉमली जो option होता है hide access point के नाम से option होता है बट अगर आपके पास hide access point के नाम से option नहीं है तो अगर different router आपके पास आपके पास यहां पर होगा enable SSID broadcast आपके पास यह option हो सकता है enable SSID broadcast आप लोगों ने यह enable करके इस option को इसके बाद इन दोनों पर से कोई भी option हो आप लोगों ने enable करके apply and save पे click कर दिना है जैसे यह apply करेंगे save करेंगे आपका password वही पुराना रहेगा जो आप लोगों ने पहरे लगए लगा था भी हो तो कोई माई का लाल भी आपके wifi पे login नहीं कर पाएगा क्योंकि एक तो उसको आपके wifi का password नहीं पता अगर by chance उसको wifi का password पता भी है तो उसके बावजूद वह login नहीं कर पाएगा कि just because के आपके wifi के SSID name यह उसी नहीं पता होगा आप लोगों ने यहां पर जो wifi का नाम रखा था वह लिखना है correctly जैसे ABC मैंने रखा है ताकि मेरे लिए easy रहे इसके बाद आप लोगों से wifi का security code यह ने password आपसे मांगा जाएगा आप लोगों ने यहां पर password वही old password इंटर करना है क्योंकि password हमने चेंज नहीं किया था कनेक्ट हो जाएगा एंड मेरा wifi मुझे सिर्फ मेरे लिए enable हो जाएगा बाकी सब के लिए hide रहेगा सो यह देखे मेरा wifi कनेक्ट हो गया ABC इस wifi का नाम है एंड इसका जो बाकी procedure मैं आपको को सिका जोगा हूँ सेकेंड लिए अगर आप विंडो 10 वगयरा नहीं यूज करते हैं विंडो 7 या 2006 या 2006 या कोई और विंडो यूज कर रहे हैं तो उसमें एक बहुत ही सिंपल सा प्रोचिजर है आप लोगों ने अपने विंडो के control panel setting में जाना है access connection on internet इस पे and then manually connection पे आप लोगों ने क्लिक करना है and then next कर दिना है next करते हैं यहाँ पर आप लोगों से वाइफाई का name network name आजाएगे यानि आपके वाइफाई का SSID नाम आजाएगे तो आप लोगों ने simply उपर पुट करना है second यहाँ पर जो third वाला fourth हमारे पास security code है इसमें हमारे पास आपके wifi का नाम होगा but उससे पहले आपको लोगों ने security type को change करना है आपके करना WPA2Personal इस पर क्लिक करना इसे select करती है आपके पास यहाँ पर security code मांगा जाएगे आप लोगों से आप लोगों ने यहाँ पर security code provide कर देना है जो आपके wifi का password है आप लोगों ने वह इंटार कर देना है and इसके बाद आप लोगों के पास last में होगा connect even if the network is not broadcasting so यहाँ पर आप लोगों ने इस connection को enable कर देना इस option को and then इसके बाद next पर click करती आपका जो wifi वो automatically connect हो जाएगा and यहाँ पर आप लोगों देखिए कि here it is आप लोगों देख सकते कि मेरा जो wifi है वो automatically connect हो चुका है so यह एक मैं समझता हो कि बहुत ही important चीज़ है क्योंकि अगर किसी ने आपका password निकालना है तो वो किसी तरीके से भी निकालना है चाहिए आप कुछ कितने भी password उसके लिए put कर दो से मैं अगर अपने को ने mobile पर यह किसी Android या iPhone पर क्लिक करना है वहाँ पर login करना तो उसका method बहुत ही simple है सबसे पहले आप लोगों ने अपने wifi के settings में जाना है वहाँ पर mobile में Android में and then आपके पास यहाँ पर add network का option होगा आप लोग ने add network पर क्लिक करना है and then add network पर क्लिक करते हैं आपके पास यहाँ से सबसे पहले आपका SSID नेम होगा यानि network नेम आपसे मांगा जाएगा आप लोगों ने यहाँ पर अपने network का नाम देना है make sure कि आप network का नेम सिंपल दे मुश्किल ना दे इसके बाद आपके पास यहाँ पर third option होगा WPA, WPA2 and FTPS की security को टाइप करना है and then आप लोगों ने अपने wifi का password इंटर करना है and आप लोगों ने password जैसी इंटर कर दिया इसके बाद आप connect पर क्लिक करेंगे तो automatically आपका wifi connect हो जाएगा so यह मैं समझता हूँ कि बहुत ही important topic था जो आप लोगों के साथ share करना था because sometime अगर आपकी internet किसी ने आपके internet का password निकाल लिया तो आपके internet की slow browsing होती है, आपके internet की speed down हो जाती है so बहुत सारे issues हो सकते हैं और जिसने आपके wifi का password निकालना है तो वो कहीं ने कहीं से आपका password निकाली लेगा तो अगर आप अपने network को hide कर देते हैं so यह मैं समझता हूँ कि बहुत ही important है जो कि हर बंदे को करना चाहिए कि अपने wifi को secure करे so यह आप लोग इस तरह के यह option क्लिक कर सकते हैं यह वाला जो method apply कर सकते हैं इसके बाद एक और tutorial मैं जरूर बतब बनाऊंगा कि जिस पर मैं आप लोग को यह सखाऊंगा कि completely 100% अपने wifi को कैसे चीज़ कर सकते हैं मैं आप लोग को एक और चीज़ आप लोग के साथ शेयर कर दूँ कि इस तरह के method आप लोग को जरूर apply करने चाहिए just because के और इस तरह की वीडियो को लाजमी शेयर किया करें क्यूंकि आपका wifi आपके लिए बहुत ही important रखता है क्यूंकि आपका wifi आपके नाम पे registered होता है तो आगर आपके wifi को किसी निचोरी कर लिया और उसने कोई illegal काम कर लिया उसे तो उसमें आप पकड़े जाओगे तो ये एक बहुत ही important से element है कि आप अपने wifi को जितना secure करना चाहो secure करो आज के लिए इतना ही था and I hope आप लोगको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करके वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा और मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें अगर वीडियो अच्छी लगए तो चले मिलते हैं शल्ला नई वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल लगए अलाफेज बबाई थैंक्स वाचिंग टेक है